इस बैस्विक महामारी में राज सरकार और केंद्र सरकार का निर्देश है कि हर गरीव राशन कार्ट धारी को अनाज दी जानी है लेकिन सहर के डंडी बाग मुहलों का मामला है कि कई परिवारों को नए राशन कार्ट तो दे दिये गए लेकिन दुकांदार के यहां जाने के बाद बेरंग वापस लोटना पड़ रहा है दरअसल लोगों का आरोप है कि डिलर वाले दो महीने से उन्हें राशन नहीं दे रहे हैं राशन काट धारी को अनाज से बंचित होना पड़ रहा है वहीं डिलर ने इस मामले को बे बुनियाद बताया है अब तक नहीं मिला है जितंबर आज 12 हो गया है और इसके बाद भी जो लोग आ रहे हैं एक दो दोकान इसका वहां पर बैतरनी के पास है लेकिन दोकान नहीं घर पर बिला रहे हैं वहां सो घुम घुम के यहां रहा नहीं है किम के अंडर में है यह कौन का अज बता लगाएन जाया यानि महेना का लश्ट भी हो जाएगा जो का पर सो आएग तो नहीं नहीं मिला है तो यह इसी महीना हुआ समस्य या हर महीना हो रहा है दो तीन महीना से हो रहा है कुपर में टाइम दे रहे हैं उर टाइम पर हम राशा नहीं देंगे उसके बाद ही ने कहिएगा पुपन से नो सितंबर अगाश्त हो जब नहीं को अगास्त वाला सितंबर में अधा है। तो लेकिन मिला नहीं लोग नहीं किसे मिलेगा नहीं आपके सामने जनता है आपके नहीं दिये हैं कुछ कुछ करें देखे आपके सामने पुराना को